Hello friends, welcome to Jharkhand Pariksha. Jharkhand सामान्य अध्ययन में हम लोग Jharkhand History पढ़ रहे हैं। इसके साथ साथ पैरेलल में दूसरे टॉपिक को भी कवर कराया जा, जा रहा है, जैसे कि Jharkhand Current Affairs, और साथ में एक हज़ार plus Jharkhand Previous Year Questions को भी कराया जा रहा है। ओके, तो ये झारखंड सामान्य अध्ययन के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। paper 3 में झारखंड से चालीस से ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, इसलिए ये सारे टॉपिक्स जो है साथ में कवर कराया जा रहा है। झारखंड के बाकी टॉपिक्स को भी कवर कराया जाएगा। paper 3 में कुछ और टॉपिक है, उसके लेक्चर्स भी अपलोड किए जाएंगे। ठीक है, हम लोगों ने कल पढ़ा था कि झारखंड में किस तरह से मुंडाओं का जो है प्रवेश होता है, और लास्ट में मैंने आपसे कुछ क्वेश्चन पूछा था, ये उसी का जो है आप कंटिन्यूटी कह सकते हैं। अगर आपने कल का लेक्चर नहीं देखा है, आप उसको पहले देख लीजिए, ओके, उसके बाद इसे देखिए, तभी समझ में आएगा, क्योंकि पिछले वाले लेक्चर को मैं जोड़कर बताऊंगा। ओके, देख, इसलिए आप देख रहे हैं पीडीएफ जो है, इसलिए आप देख रहे होंगे पीडीएफ जो है कल का ही है, इसी को मैं कंटिन्यू करने वाला हूँ, इसलिए मैंने आपको पीडीएफ दिया नहीं है। ये हो जाएगा, उसके बाद मैं पीडीएफ आपको साथ में दूंगा। ठीक है, देखिए ये सब मैंने आपको बता दिया है, ये सारी कहानी कि किस तरह से मुंडाओं का यहाँ प्रवेश होता है, रिसा मुंडा की कहानी, मदरा मुंडा की कहानी, हम लोग डिटेल में एक बार फिर से देखेंगे। ये सभी देखिए, इसमें आपको एक चीज़ देखने को मिलेगा, रिपीटेशन। हर टॉपिक का रिपीटेशन जो है आपको देखने को मिलेगा, और मकसद यही होगा कि इतनी बार चीज़ों को रिपीट किया जाए कि फैक्ट्स जो हैं वो आपको आसानी से याद हो जाए। ओके, तो मैंने आपसे जो है तीन क्वेश्चन पूछा था कल। मैंने आपको बोला था कि आप थोड़ा सा एनालिसिस कीजिए, क्योंकि सब कुछ अगर मैं ही बताऊंगा तो फिर, हालांकि बताऊंगा, मुझे ही बताना है, लेकिन उसके पहले आप थोड़ा सोच के रखेंगे तो काफ़ी अच्छा होगा, आपको समझ में जो चीज़ें हैं आसानी से समझ में आएंगी। मैंने आपसे तीन क्वेश्चन पूछा था। पहला मैंने बोला था कि झारखंड के क्षेत्र में जब मुंडा आते हैं, यहाँ पर असुर जो है पहले से ही स्टैब्लिश हैं, ये डेवलप्ड हैं, इनका लौह उद्योग भी विकसित हो चुका है। तो जब मुंडा यहाँ पर आते हैं तो इनके साथ क्या संघर्ष होता है, असुरों के साथ मुंडाओं का क्या संघर्ष होता है, अगर हाँ तो कब होता है, और कब ये अपने राज्य सूतिया नागखंड की स्थापना करते हैं। दूसरा मैंने आपसे पूछा था कि सूतिया पाहन जो है, सूतिया पाहन जो है ये नए राजवंश की स्थापना करते हैं, मतलब मुंडा राज की स्थापना करते हैं, और इसका नाम क्या रखते हैं, सूतिया नागखंड। सूतिया नागखंड। देखिए, जनजातियों में सबसे पहले राज्य निर्माण का जो श्रेय दिया जाता है वो मुंडाओं को दिया जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है।
जो munda janjaati है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए munda janjaati को हम लोग अलग से भी जब जनजाति पढ़ा जाएगा तो मुंडा को खासकर अलग से डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। चार पांच जनजाति उसमें भी इंपॉर्टेंट मुंडा है और यहीं से काफ़ी कुछ निकलता है। मतलब बाकी जनजातियों के जो सोर्स हैं, चाहे वो साहित्य के स्रोत, लैंग्वेज के स्रोत हो या फिर साहित्य के, वो सभी मुंडाओं से निकलता है। ओके, तो सुतिया पहान नए राज्य की स्थापना करते हैं, सुतिया नागखंड। ओके, सुतिया नागखंड मैंने आपको बोला कि सुतिया ठीक है, सुतिया पहान से ये लिया गया है, लेकिन यहाँ पर नाग देखने को मिल रहा है। ये जो कहानी है, जब नए munda raj की स्थापना की जाती है, ये 600 ईसा पूर्व की कहानी है। एस सी रॉय के थ्रू मैंने बताया था कि एस सी रॉय कहते हैं कि ये 600 ईसा पूर्व की कहानी है। तो इस समय तो फनी मुकुट राय क्या जो पुंडरीक नाग है वो भी नहीं आते हैं, तो नाग वर्ड देखने को मिल रहा है इस समय, क्यों? जबकि जो फनी मुकुट राय हैं इनका राज्यरोहण 84 ईस्वी में होता है, इनका जन्म 64 ईस्वी में होता है, तो कोई तुक ही नहीं बनता है। फनी मुकुट राय से जोड़ने का कोई तुक ही नहीं बनता, ना ही उनके जो पूर्वज थे पुंडरीक उनसे जोड़ने का तुक बनता है, पूर्वज भी इसी समय के आसपास के थे, ठीक है। अब क्या होता है कि एक ये हो गया, तीसरा है कि लास्ट में जो है जो मदरा मुंडा होते हैं लास्ट राजा, ये सत्ता हस्तांतरित कर देते हैं, मुंडाओं का जो शासन है वो नागवंशियों को हस्तांतरित कर दिया जाता है। ऐसा क्यों? ऐसा क्या होता है कि आखिर नए राजवंश की स्थापना हो जाती है, nagvansh की स्थापना हो जाती है? ये तीन क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा था, ठीक है। तीनों का आंसर करते हुए मैं आगे बढ़ूंगा। और ये जो है थोड़ा बेसिक मुंडाओं का जो आगमन हुआ है झारखंड के क्षेत्र में, ये थोड़ा बेसिक जो है वो क्लियर हो जाएगा आज, और फिर कल से हम लोग क्षेत्रीय राजवंश स्टार्ट कर देंगे। अभी ये बेसिक क्लियर हो रहा है आपका, क्योंकि क्षेत्रीय राजवंश की स्थापना कब होगी? जब यहाँ पर जनजाति आएंगे, जनजातियों का आगमन तो पहले हो जाए, उसके बाद राजवंश की स्थापना होगी। तो जनजातियों का आगमन मुंडाओं के साथ हम लोग देखते हैं, और जो राज्य निर्माण की प्रक्रिया वो भी मुंडाओं के साथ देखते हैं, ठीक है। तो इन तीनों क्वेश्चन का आंसर हम लोग देखते हैं। देखिए पहला जो क्वेश्चन है, असुरों के साथ संघर्ष। असुर यहाँ पर जो है पहले से रह रहे थे, लेकिन ध्यान दीजिए ये खेती नहीं करते थे, ये जो है खेती नहीं करते थे, ठीक है। मुंडा मुंडा यहाँ पर आते हैं, ये आजमगढ़ से आते हैं, ठीक है, आजमगढ़ से आते हैं। ये पहले जाते हैं रोहतासगढ़ में, लेकिन वहां पर खरवार जनजाति से इनका संघर्ष होता है। फिर ये झारखंड के क्षेत्र में प्रवेश करते हैं, मतलब झारखंड में आने से पहले ये आजमगढ़ में रह चुके थे और यहाँ पर खेती ये अच्छे से सीख चुके थे, खेती करते थे। ओके, मैंने बताया था। अब क्या है, कि आजमगढ़ से ये खेती सीख कर आते हैं, तो इस क्षेत्र में जब आते हैं झारखंड के क्षेत्र में, ये खेती स्टार्ट करते हैं। मुंडा जो है ये खेती स्टार्ट करते हैं, ठीक है। अब इसका फायदा असुर भी उठाएंगे, इस खेती का फायदा असुर भी उठाते हैं, इसलिए असुरों को जो है मुंडाओं का आगमन काफी अच्छा लगता है, क्योंकि उन्हें फायदा हो रहा है। एक तो खेती सीखने को मिल रहा है, खेती से उन्हें फायदा हो रहा है, पहला चीज। दूसरा ये कि असुरों का जो लौह उद्योग है, असुरों का जो लौह उद्योग है, अब ये लोहे का निर्माण करेंगे, लोहे से सामान बनाएंगे, बेचेंगे किसको, ठीक है। मुंडा जो ये खेती कर रहे हैं, इनको हथियार की जरूरत है। ये जंगल काटते हैं, जंगल साफ करते हैं, वहां पर जंगली जानवर को किसी तरह से हटाना है, पेड़ काटने हैं, बहुत तरह के काम है, उसमें हथियार की जरूरत होगी और हथियार लोहे का होना चाहिए। उस समय लोहा जो है आ गया था, एक हज़ार ईसा पूर्व में लोहे को खोज लिया गया था, तो लौह उद्योग इनका और अच्छा होने लगा मुंडाओं के कारण, मुंडाओं का जो काम था उनके कारण। तो स्टार्टिंग में असुर और मुंडा में काफी घनिष्ठता हो गई, ठीक है, क्योंकि दोनों एक दूसरे की मदद कर रहे थे। मुंडाओं को जो लौह उद्योग मतलब लोहे की जो जरूरत थी वो असुर पूरा कर रहे थे, और असुरों के लिए ये खेती, हाँ, खेती जो है असुर इनसे सीख रहे थे, लौह उद्योग भी इनसे चल रहा था, ठीक है। मतलब स्टार्टिंग में, स्टार्टिंग में जो है इनका संघर्ष नहीं हुआ, जबकि स्टार्टिंग में इनका संघर्ष नहीं हुआ, जबकि इनमें जो है घनिष्ठता बढ़ गई, ठीक है। अब देखिए, अब होता क्या है, समय बीतता है, समय बीतने के साथ साथ देखिए मुंडा जो है ये खेती को प्राथमिकता देते हैं। अब एक समय आता है, कुछ बुक्स में लिखा गया है, उन्हीं के फैक्ट्स को मैं बता रहा हूँ आपको, और मैंने बताया था कि ज़्यादातर ये सब फैक्ट्स लोकगीत लोक कथा से लिए गए हैं। तो एक आ, किताब, दो तीन किताब में ये मेंशन किया गया है, उसमें क्या है कि मुंडा जो खेती करते हैं और असुर का जो लौह उद्योग है, तो लौह उद्योग के लिए जो भट्टी इस्तेमाल में ली जाती है, तो उसमें जो है, जो भट्टी इस्तेमाल में ली जाती है, तो इसमें जो राख उत्पन्न होता है, इस राख को ये जिस जमीन में फेंकते हैं वो जमीन बंजर हो जा रही है, ठीक है। अब इतना हो गया कि इसकी संख्या जो मात्रा काफी बढ़ गई और मुंडाओं को अब इनसे दिक्कत होने लगी, इनकी जो भट्टी है, इनके जो राख है, इनसे प्रॉब्लम होने लगी। देखिए ऐसा अनुमान लगाया गया है, ओके। अब इनका जो है असुरों के साथ मतभेद होना स्टार्ट हो जाता है। बहुत सालों की ये कहानी है, शॉर्ट में तो यही सब मिलेगा। तो इनमें अब मतभेद स्टार्ट होता है। मतभेद इस तरह से स्टार्ट हो जाता है, कुछ कुछ पुस्तक में तो लिखा हुआ है कि मुंडा जो है असुरों को इन्हीं के भट्टी में डालकर मार देते थे, इस तरह का लिखा हुआ है।
कहने का मतलब ये हुआ कि मुंडा जो है काफी ताकतवर थे, ओके, और असुरों के साथ संघर्ष हुआ तो ये आसानी से मुंडा जो है आसानी से असुरों पर हावी हो गए और असुरों को ये जगह छोड़ना पड़ा, ये जगह छोड़ना पड़ा। ओके, ये हो गया। देखते चलिए अब, अब मुंडा जो है यहाँ पर रहना स्टार्ट कर देते हैं, मुंडा जो है यहाँ पर रहना स्टार्ट कर देते हैं। अब ये जो क्षेत्र है, मतलब झारखंड के क्षेत्र में रहना स्टार्ट करते हैं, ये जो क्षेत्र है यहाँ पर असुर तो रह रहे थे। देखिए असुरों की ही एक शाखा है नाग, असुरों की ही एक शाखा है नाग, नाग जनजाति जो है असुरों की ही एक शाखा है। ओके, ये ए बी बनर्जी, ए बी बनर्जी की एक पुस्तक है असुर इंडिया, असुर इंडिया, ये 1926 में लिखा गया है। इसी बुक के अकॉर्डिंग जो है नाग असुर की शाखा है। ओके, अब यहाँ पर काफी लोग थे जो कि नाग जनजाति के थे। ओके, काफी लोग थे जो कि नाग जनजाति के थे। अब देखिए यहाँ से थोड़ा सा मैं पीछे जा रहा हूं, आपको पता होगा जरासंध, जरासंध जो मगध राजा थे, जो मगध राजा थे, ये भी नाग थे। नाग जो कि असुरों की एक शाखा है, ये भी नाग थे। ठीक है, मतलब असुर ही थे लेकिन ये नाग ग्रुप के थे। ओके, नाग शाखा के। अब यहाँ पर नाग काफी बहुतायत में है ये, और यही कारण है कि इस क्षेत्र को नाग दिसुम कहीं-कहीं देखने को मिलता है कि इस क्षेत्र को नाग दिसुम या फिर नाग देश कहा गया है, या फिर नाग देश कहा गया है। ओके, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि सूतिया पाहन जो है, सूतिया पाहन के बहुत पहले नाग जनजाति के लोग जो हैं इस क्षेत्र में रह रहे थे। ठीक है, सूतिया पाहन के बहुत पहले नाग जनजाति के लोग इस क्षेत्र में रह रहे थे। ओके, तो बहुत आयत में यहाँ पर था। यही कारण है, यही कारण है कि जब सूतिया पाहन अपने राज्य की स्थापना करते हैं तो अपने राज्य में एक नाम तो सूतिया रहता है, एक नाम तो सूतिया रहता है और नाग भी जोड़ा जाता है, सूतिया नागखंड। बहुत आयत में नाग जनजाति के लोग इस क्षेत्र में रह रहे थे। ओके, एक ये हो गया। अब यहाँ पर देखिए कि नाग दिसुम का जो क्षेत्र था, मतलब नागों का जो क्षेत्र था, झारखंड का जो क्षेत्र था, तो इस क्षेत्र में प्रवेश करने के साथ ही राज्य की स्थापना नहीं हुई होगी। मतलब यहाँ पर आए, यहाँ पर जब इन्होंने आया, जब इन्होंने जो है यहाँ पर प्रवेश किया, तो कुछ समय तो इनके साथ असुरों का जो है, असुरों के साथ जो है इनका व्यवहार काफ़ी अच्छा था, काफ़ी अच्छे संबंध थे। समय बीतने के साथ व्यवहार खत्म हो गया, ठीक है, मतलब व्यवहार खराब हो गया, खत्म नहीं, व्यवहार खराब हो गया और असुर जो है इस क्षेत्र को छोड़ देते हैं। फिर मुंडा जो है इस पर, इस क्षेत्र पर वर्चस्व जमा लेते हैं और फिर अपने नए राज्य की स्थापना करते हैं, अपने रा-, नए राज्य की स्थापना करते हैं और नए राज्य का नाम क्या रखते हैं, सूतिया नागखंड। ओके, और जब ये इस क्षेत्र में आते हैं तो इक्कीस हजार लोगों के साथ आते हैं और फिर इस क्षेत्र को जो है इक्कीस गढ़ में डिवाइड करते हैं और फिर इसकी, सॉरी सात गढ़ में डिवाइड करते हैं और फिर इसको जो है इक्कीस परगना में डिवाइड किया जाता है। लास्ट राजा जो होते हैं वो कौन होते हैं, वो होते हैं मदरा मुंडा, वो मदरा मुंडा होते हैं। अब यहाँ पर ये तो समझ में आ गया आपको, यहाँ तक जो क्वेश्चन थे उसका आंसर समझ में आ गया। अब यहाँ पर हम लोग देखेंगे nagvansh ki sthapana, nagvansh ki sthapana, इसी को हम लोग कल से डिटेल में पढ़ेंगे। nagvansh तो पूरा भरा हुआ, जिस तरह से हम लोग मुगल या फिर सल्तनत काल पढ़ते हैं उसी तरह से झारखंड की हिस्ट्री में nagvansh पढ़ना है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बहुत से राजा हैं जो कि इंपॉर्टेंट हैं। तो nagvansh ki sthapana एक ओवरव्यू हम लोग लेंगे और कल से <coughs> जब क्षेत्रीय राजवंश पढ़ेंगे तो उसमें डिटेल में हम लोग जानेंगे, ठीक है। तो nagvansh ki sthapana कैसे हुई इसको आप समझिए। इसे भी एक छोटी सी कहानी है, लोक कथा लोकगीत के अकॉर्डिंग। ये कथा क्या है इसको देखिए। मैंने आपको बताया महाभारत, महाभारत के समय की कहानी है। परीक्षित को आप, परीक्षित के बारे में आप जानते होंगे, ठीक है। तो परीक्षित जो है, परीक्षित की हत्या कर दी गई थी, आ, इनकी आ, जो है मृत्यु हुई थी नागों के कारण, ठीक है। यहाँ नाग वो सांप वाला नाग नहीं है, ये जनजाति हैं। तो नागों के कारण इनकी मृत्यु हुई। समय बीतने के साथ इनके वंश में जो लोग आए, इन्होंने किसी तरह से ये फैसला लिया कि किसी तरह से जो है हम नाश को जो है समाप्त कर देंगे। इन्होंने परीक्षित को मारा है। तो तपस्या करते हैं, यज्ञ करते हैं, बहुत तरह के जो है क्रियाकलाप होते हैं और नागों की जो है उत्पत्ति, ये नागों को जो है समाप्त करना चाहते हैं, तो नागों को खत्म करने की जो है, नागों को खत्म करने की प्रक्रिया स्टार्ट हो जाती है। ओके, नागों का हास होने लगता है। अब बहुत से नागों की मृत्यु भी होती है, हत्या भी होती है। इसी में से, इसी में से एक जो है समय बीतता चला जाता है, ठीक है। इस तरह से काफी लंबा समय जाता है और इसी में से एक आते हैं पुंडरीक नाग, एक आते हैं पुंडरीक नाग, ठीक है। स्थिति वैसे ही रहती है। पुंडरीक नाग यहाँ पर जो है आ, सेफ फील नहीं करते हैं और ये इस जगह को छोड़कर कहाँ चले जाते हैं, ये चले जाते हैं बनारस, ठीक है। ये चले जाते हैं कहाँ, पुंडरीक नाग बनारस चले जाते हैं। पुंडरीक नाग जो है पुंडरीक नाग कहाँ चले जाते हैं? ये चले जाते हैं बनारस। और बनारस में ये जो है अपने वेशभूषा को बदलकर, वेश बदलकर यहाँ पर एक ब्राह्मण के यहाँ रहना शुरू कर देते हैं। ब्राह्मण के यहाँ रहते हैं वेश बदलकर। ब्राह्मण की जो पुत्री होती है उनका नाम होता है पार्वती। पार्वती से इनका विवाह हो जाता है, पार्वती से इनका विवाह हो जाता है। किनका? पुंडरीक नाग का, ठीक है, इनका विवाह हो जाता है। अब समय बीतने के साथ क्या होता है कि ये जाते हैं दक्षिण की तरफ, ये दक्षिण की तरफ जाते हैं। उस समय पार्वती जो है गर्भ से होती हैं। अब जब ये जा रहे होते हैं तो झारखंड के क्षेत्र में, झारखंड के क्षेत्र में जो सुतियांबे है, रांची का जो क्षेत्र सुतियांबे है, यहाँ पर जब इनका आगमन होता है तो इनका गर्भपात स्टार्ट हो जाता है, प्रसव जो है इनको शुरू हो जाता है पार्वती को, और यहीं पर एक बच्चे को ये जन्म देती हैं। जब बच्चे का जन्म होता है उस समय कुछ ऐसा संजोग होता है कि पार्वती और पुंडरीक की मृत्यु हो जाती है। तो बच्चा जो है यहीं पर रहता है। अब वहां पर वो जो क्षेत्र है न, आ, मुंडाओं का क्षेत्र था, और इस समय जो राजा थे वो थे मदरा मुंडा। वो कौन थे? मदरा मुंडा। तो मदरा मुंडा इस बच्चे को जो है गोद ले लेते हैं, मतलब इनका पालन पोषण स्टार्ट करते हैं, ठीक है। यहां तक आप समझ रहे हैं। मदरा मुंडा जो है, मदरा मुंडा ये इस बच्चे को गोद ले लेते हैं और इसका पालन पोषण करते हैं। यही बच्चा फनी मुकुट राय है, फनी मुकुट राय है, ओके। अब क्या है कि अगला जो उत्तराधिकारी है मदरा मुंडा का, वो कौन है? फनी मुकुट राय। फनी मुकुट राय किसके बेटे हैं? ये ओरिजिनल में ये है पुंडरीक नाग के बेटे। मदरा मुंडा ने तो गोद लिया है ना, ये पुंडरीक नाग के बेटे हैं। पुंडरीक नाग नाग जनजाति के हैं, फनी मुकुट राय नाग जनजाति के हैं, ठीक है। अब देखिए, अभी तक स्थिति ये है कि मुंडा में जो है, मुंडा शासन कर रहे हैं झारखंड के क्षेत्र में, इनका जो राजा चयन का प्रक्रिया है, अब मैं बता रहा हूं कि आखिर नागवंशियों को हस्तांतरित क्यों कर दिया जाता है, आप समझते चलिए। हर चीज को जो मैं बता रहा हूं इंपॉर्टेंट है, आप इसको समझते चलिए। कहां पर कंसेप्ट निकल कर आ जाएगा, फैक्ट्स निकल कर आ जाएगा, पता नहीं चलेगा अगर आप ध्यान नहीं देंगे तो। तो मुंडाओं का जो राजा चयन प्रक्रिया है ये काफी जटिल है, कॉम्प्लिकेटेड है, ओके। तो इससे निजात पाना चाहते हैं, एक तो ये रीजन हो गया। दूसरा ये कि जब ये कहानी हो रही है, मतलब लगभग ये कहानी है चौसठ ईस्वी की, मतलब पहली शताब्दी की कहानी है ये। तो इस समय लगभग सभी जनजाति इस क्षेत्र में आ चुके थे। उसमें से एक जनजाति उरांव, तो उरांव जनजाति जो है मुंडाओं पर हावी हो रहा था। ओके, मुंडा जो है उरांव के कारण दमित महसूस करते थे। तो स्थिति ये हो गई कि मुंडा जो है मतलब अब शासन नहीं करना चाहते थे। मुंडा शासन नहीं करना चाहते थे, इसका मतलब क्या हुआ कि मुंडा के जो राजा है वो शासन नहीं करना चाहते हैं। मदरा मुंडा, मतलब इतना सारा कंडीशन जो है उत्पन्न हो गया, जैसे कि राजा चयन प्रक्रिया, उरांव जनजाति के कारण दमित महसूस करना, तो ये सब चीज़ों के कारण अब ये चाहते हैं कि मुंडा को, मुंडा का जो राज है ये इसको खत्म किया जाए। और होता भी यही है कि मदरा मुंडा अपने उत्तराधिकारी को जब शासन देते हैं तो उसी के साथ ये उस क्षेत्र में नहीं रहते हैं। आप कह सकते हैं कि सन्यासी जीवन जीना या फिर इस क्षेत्र को छोड़कर चले जाना, ऐसी स्थिति उत्पन्न हो जाती है। ओके, तो मदरा मुंडा जो है ये पूरी तरह से शासन के क्षेत्र से हट जाते हैं और अगला जो शासक बनते हैं वो कौन बनते हैं? फनी मुकुट राय। ये कौन बनते हैं? फनी मुकुट राय। nagvansh मैं आपको पढ़ाऊंगा तो फिर डिटेल में पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो अभी थोड़ा सा चूंकि कनेक्टिविटी है मुंडा और फनी मुकुट राय में, इसलिए मैं यहाँ पर फनी मुकुट राय आपको बता दे रहा हूँ, ठीक है। तो फनी मुकुट राय जो है ये अगला शासक बनते हैं, ये अगला शासक बनते हैं, मदरा मुंडा चले जाते हैं। अब ये शासक बनते हैं, देखिए मुंडाओं का जो शासन है मदरा मुंडा के साथ खत्म हो जाता है, वो नहीं चाहते हैं कि अब इसको आगे बढ़ाया जाए। ओके, तो अब मुंडाओं का शासन आगे नहीं बढ़ाना है। फनी मुकुट राय क्या है? ये मुंडा नहीं है, ये है नाग, ये नाग है। इसीलिए फनी मुकुट राय जब शासक बनते हैं तो जिस वंश की स्थापना होती है वो है nagvansh. ये है nagvansh की स्थापना करते हैं कौन? फनी मुकुट राय। ओके, ये जो है फनी मुकुट राय, ये nagvansh की स्थापना करते हैं। ओके, अब थोड़ा सा मैं आपको फनी मुकुट राय के बारे में बता दे रहा हूँ, फिर यहाँ से ये कनेक्टिविटी खत्म होती है और यहाँ से हम लोग झारखंड के क्षेत्रीय राजवंश पढ़ेंगे। ओके, ये बिल्कुल रिलेटेड था। दो तीन पॉइंट्स फनी मुकुट राय के बारे में बता देता हूं। देखिए फनी मुकुट राय, फनी मुकुट राय, एक तो ये हो गया कि nagvansh की स्थापना किसने की? nagvansh की स्थापना फनी मुकुट राय ने की। ठीक, कैसे कैसे की ये आपको पूरा पता चल गया है। ओके, अब यहाँ से क्वेश्चन अराइज नहीं होना चाहिए कि ये कैसे हुआ वो कैसे हुआ। तो nagvansh की स्थापना फनी मुकुट राय करते हैं और ये nagvansh के पहले राजा हैं, nagvansh के पहले राजा हैं। ओके, nagvansh के पहले राजा हैं। इनका जो जन्म होता है ये चौसठ ईस्वी में होता है और राजरोहण जो होता है, मतलब जब ये राजा बनते हैं तो चौरासी ईस्वी। कहने का मतलब।
जो पहली शताब्दी है, जो पहली शताब्दी है उसी में इनका जन्म भी होता है, इनका राजरोहण भी होता है। ओके, और इस समय तक सभी जनजातियों का आगमन इस क्षेत्र में हो जाता है, ये सभी जनजाति को ये वैल्यू भी देते हैं। ओके, यहाँ पर देखिए nagvansh जो है, nagvansh राज जो है इसके पूरब में, nagvansh के पूरब में पंचेत राज्य है। ओके, पंचेत राज्य है। nagvansh के फनी मुकुट राय, nagvansh के, nagvansh के फनी मुकुट राय का जो विवाह होता है पंचेत राज्य, पंचेत राज्य की पुत्री राजकुमारी जो है उनसे होती है। ओके, तो एक यहाँ पर वैवाहिक रिश्ता हो गया nagvansh और पंचेत में। ये जो है फनी मुकुट राय अपनी राजधानी, अपनी राजधानी बनाते हैं कहाँ? सुतियांबे। ये वही जगह है जहां पर फनी मुकुट राय का जन्म होता है। ये वही जगह है जब पुंडरीक नाग और उनकी पत्नी पार्वती दक्षिण की ओर जा रही होती है तीर्थ के लिए, तो पार्वती का जो है गर्भपात स्टार्ट हो जाता है, प्रसव स्टार्ट हो जाता है और फनी मुकुट राय का जन्म होता है। और फिर मदरा मुंडा जो है उनका पालन पोषण करते हैं। क्यों? क्योंकि उसी समय कुछ ऐसा संजोग होता है कि पुंडरीक नाग और पार्वती की मृत्यु हो जाती है। ओके, तो इसीलिए जो है सुतियांबे काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है फनी मुकुट राय के लिए, और यही कारण है कि ये जो है अपनी राजधा-, राजधानी जो है सुतियांबे में बनाते हैं। अब यहाँ पर जो है सुतियांबे में, सुतियांबे में, सुतियांबे में ये जो है एक आप कह सकते हैं मंदिर की स्थापना करते हैं जिसको ठाकुर बाड़ी कहा जाता है, और एक सूर्य मंदिर की भी स्थापना करते हैं, एक सूर्य मंदिर की भी स्थापना करते हैं। ठाकुर बाड़ी की स्थापना जब होती है, ये जो निर्माण होता है, तो ठाकुर बाड़ी का जो सेरेमनी है प्राण प्रतिष्ठा का, वो साउथ के एक पंडित से करवाया जाता है, और फिर उनको जो है सोरंडा, सोरंडा और महूगावा, ये दो विलेज जो है दे दिया जाता है बसने के लिए। ओके, अभी भी, अभी भी यदि आप रांची से हैं, ठीक है, आप जाइए रातू के आसपास का जो क्षेत्र है, खासकर जो रातूगढ़ है, nagvansh का जो लास्ट किला है रातूगढ़, तो वहाँ के जो, अ, मंदिर आसपास के हैं nagvansh से रिलेटेड, तो उस मंदिर में जो पंडित आपको मिलेंगे उनका आप देखेंगे कि जो उनका ओरिजिन है वो साउथ है, साउथ इंडिया का उनका ओरिजिन है। ये यहीं से कहानियां स्टार्ट होती है। ओके, तो ठाकुर बाड़ी में जो पूजा पाठ होता है ये साउथ के पंडित से किया जाता है, उनको सोरंडा महुगावा गांव देकर बसाया जाता है। ओके, तो ये था फनी मुकुट राय के बारे में। अभी तक देखिए हम लोगों ने क्या पढ़ा, इसको समझिए। झारखंड के इतिहास में लास्ट दो तीन लेक्चर में हम लोगों ने क्या पढ़ा। सबसे पहले मैंने आपको बताया था काल निर्धारण, किस तरह से झारखंड के काल को पढ़ना होता है। ओके, फिर मैंने आपको बताया झारखंड का जो हिस्ट्री था, इसमें मैंने बताया कि किस तरह से झारखंड का ऐतिहासिक उल्लेख है, कहाँ पर क्या किया गया, किस नाम से झारखंड को बोला जाता है। फिर मैंने आपको बताया जैन धर्म और बौद्ध धर्म। ओके, और आज मैंने आपको मतलब अभी के लेक्चर तक आपका जो है ये कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा कि किस तरह से मुंडा का प्रवेश होता है झारखंड के क्षेत्र में, ठीक है। फिर मुंडा राज्य की स्थापना कैसे होती है, मुंडा राज्य से nagvansh की स्थापना कैसी होती है, क्यों हस्तांतरित कर दिया जाता है, क्या कंडीशंस होते हैं, असुर की स्थिति क्या थी, ये सारे कंसेप्ट जो हैं अब क्लियर हो गए होंगे। ओके, चिंता मत कीजिए, एक बार क्वेश्चन लगाया जाएगा, एक बार इसको कंप्लीट होने दीजिए, क्वेश्चन साथ में लगाया जाएगा। जब रीजनल जो क्षेत्रीय राजवंश है वो कंप्लीट हो जाएगा तो क्वेश्चन साथ में लगाए जाएंगे ये सभी के। ओके, आप अगर जुड़े हुए हैं हमारे साथ तो काफ़ी अच्छी बात है। सब्सक्राइब यदि आपने नहीं किया तो आप जुड़ जाइए, फ़ायदा आपका ही है। मैं तो इसी तरह से पढ़ाता चलूँगा, चाहे आ, कितने भी लोग हों, मुझे उससे मतलब नहीं है, मैं अपना सिलेबस कंप्लीट कर लूँगा। ओके, पढ़ाकर तो आप जुड़े रहिए, काफ़ी फ़ायदा होने वाला है आपको। चलिए मिलते हैं झारखंड के अगली वीडियो में, और फीडबैक आप देते रहिए, काफ़ी अच्छा लगता है आपके फीडबैक से। उसके अकॉर्डिंग हम लोग आ, उसके अकॉर्डिंग मैं किसी तरह का मॉडिफिकेशन करना है, नहीं करना है, क्या करना है, वो डिसीजन लेता हूँ। ओके, चलिए मिलते हैं झारखंड के अगली वीडियो में। धन्यवाद।